हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग दोस्तों बात करेंगे वर्ल्ड कप का जो 29वां मुकाबला Afghanistan versus Papua New Guinea के बीच खेला जाएगा इसके लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आप सभी को टीम बनाते समय बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी, क्योंकि एक तरफ है Afganistan की टीम जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, बड़ी बड़ी टीम को हरा कर आ रही है, और दूसरी तरफ है पपुआ न्यू गिनी की टीम जो कि बहुत ही बुरे फॉर्म में है। और इस मुकाबले में हम लोग खास करके जान लेंगे कैसे आप लोग यूनिक ग्रैंड लीग टीम बना पाएं इस मुकाबले में, और कौन से प्लेयर्स रहेंगे जिनको कम लोगों ने लिया है और वो आपको इस मुकाबले में ग्रैंड लीग में अच्छा खासा रैंक दिलाएंगे, और कैसे आप सभी लोग स्मॉल लीग में टीम बना सकते हैं, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप सभी को ग्रैंड लीग में कौन से प्लेयर को रखना चाहिए और स्मॉल लीग में कौन से प्लेयर को रखना चाहिए। तो पूरी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए दोस्तों। तो गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला है 14 तारीख को खेला जाएगा सुबह में 6 बजे से। और ग्राउंड की बात करें तो ब्रायन लारा स्टेडियम ट्रिनिडाड में ये मुकाबला खेला जाएगा। और आज सुबह ही दोस्तों इस ग्राउंड पर मुकाबला हुआ वेस्ट इंडीज और न्यूजीलैंड के बीच, और आप लोग सुनकर दंग रह जाइएगा कि बॉलर्स को काफी मदद मिली है और बैट्समैन दोस्तों यहाँ पर कह सकते हैं कि मतलब रन ही नहीं बनाने पा रहे थे। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक इस ग्राउंड पर T20 के यहाँ पर देखा जाए तो 5 मुकाबले हुए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम 4 बार जीती है और चेस करने वाली टीम मात्र 1 बार। और जो आज सुबह मुकाबला हुआ दोस्तों उसमें भी वेस्ट इंडीज यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए 13 रन से जीती है। तो यहाँ पर एवरेज स्कोर 165 रन का है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर इंग्लैंड ने 267 रन बनाई है, लोएस्ट स्कोर 132 रन का है। और स्कोरिंग पैटर्न यहाँ पर 150 के नीचे 3 बार स्कोर बना है दोस्तों, और 190 के ऊपर यहाँ पर 2 बार स्कोर बना है। और अब रिसेंट के यहाँ पर जो मुकाबले हुए हैं दोस्तों आज सुबह इसी वर्ल्ड कप में, तो वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करते हुए 149 रन का टारगेट दी थी और सभी को लग रहा था कि आसानी से टारगेट न्यूजीलैंड चेस कर लेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 136 रन ही न्यूजीलैंड बनाने पाई और 13 रन से वेस्ट इंडीज जीत गई। फास्ट बॉलर को 13 विकेट मिला और स्पिनर्स को 5 विकेट, तो टोटल 18 विकेट मिले हैं दोस्तों इस मुकाबले में। तो आप लोग सोच ही सकते हैं कि बॉलर्स को कितनी मदद मिल रही है। फर्स्ट इनिंग में देख सकते हैं फास्ट बॉलर को मिली 5 विकेट और स्पिनर्स को 1 विकेट। सेकंड इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर को 5 विकेट और स्पिनर्स को 4 विकेट। तो यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट इनिंग में अगर आप लोग जो भी प्लेयर्स को ले रहे हैं, यहाँ पर बॉलर्स में फास्ट बॉलर को आप लोग ज्यादा फोकस करना है, और सेकंड इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर के साथ साथ यहाँ पर स्पिनर्स को भी मदद मिलते हुए दिख रही है।
अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो हेड टू हेड रिकॉर्ड में एक मुकाबला हुआ है जो कि दोस्तों अफगानिस्तान ही जीता है। तो अब रिसेंट फॉर्म यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो अफगानिस्तान का यहाँ पर रिसेंट फॉर्म अच्छा है, पिछले 5 में से 4 मुकाबला जीती है और वहीं पपुआ न्यू गिनी अपना पिछला तीनों मुकाबला हार कर आ रही है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं डायरेक्ट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर प्लेइंग 11 क्या रहेगी इस मुकाबले में अफगानिस्तान टीम की। तो दोस्तों इधर से आप सभी को रहमतुल्लाह गुरबाज ओपनिंग करते हुए दिखेंगे इब्राहिम जादरान के साथ, फिर नजीबुल्लाह जादरान जो कि पिछले मुकाबले में बैटिंग करने नीचे आए थे, फिर तीसरे नंबर पर मोहम्मद नबी, गुलाबुद्दीन नईब, अजमतुल्लाह उमरजाई पिछले मुकाबले में बैटिंग करने फर्स्ट डाउन आ गए थे, अच्छे फॉर्म में है। फिर कप्तान राशिद खान, करीम जन्नत, नूर अहमद को खिलाया गया था मुजीबुर रहमान की जगह पर, फिर नवीन उल हक और यहाँ पर फैजल फारूकी, जो कि दोस्तों इनके बॉलर्स बहुत ही अच्छे फॉर्म में और बैट्समैन भी। पावर प्ले में फारूकी और नवीन उल हक बॉलिंग कराएंगे और आखिरी ओवर में भी नवीन उल हक और फारूकी ही बॉलिंग कराते हुए ज्यादातर आपको दिखेंगे। तो ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर प्लेइंग 11। अब आगे के स्टैट डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी को बोल दूं कि जो लोग अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किए हैं तो फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपको बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी, स्मॉल लीग की भी और ग्रैंड लीग की भी। तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो क्लिक करके लिंक पर ज्वाइन कर लीजिए। और पहली बार अगर आप लोग हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों, ताकि आपको एक एक चीज अच्छे से समझ में आए। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर अफगानिस्तान के जितने भी प्लेयर्स हैं सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो रहमतुल्लाह गुरबाज के बारे में मैंने आपको पिछला मैच में भी बताया था कि अच्छे फॉर्म में है और बिल्कुल वैसा ही हुआ। आईपीएल में तो ज़्यादा मौका मिला नहीं, लेकिन पिछले दो मुकाबले में वर्ल्ड कप में अपना दोस्तों परफॉर्मेंस ये दिखा दिए हैं। पिछले मुकाबले में 80 रन और उससे पहले 76 रन। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, तो आप लोग इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं केवल स्मॉल लीग की टीम में, क्योंकि ये दोस्तों बॉलिंग तो कराएंगे नहीं, विकेट कीपर से पॉइंट देंगे। तो यहाँ पर इनको केवल बहुत ही कम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन किए हैं, तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। इब्राहिम जादरान की बात करें तो ये भी बहुत अच्छे फॉर्म में है। पिछले मुकाबले में अर्धशतक नहीं बनाने पाए थे, मात्र 40 रन बनाए, लेकिन उससे पहले 70 रन की पारी खेले हैं। तो अफगानिस्तान के दोनों ओपनर्स बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं, तो आर गुरबाज और इब्राहिम जादरान दोनों को आपको अपनी टीम में लेकर चलना है। और ओमान की टीम थोड़ी सी वीक टीम है, तो इनके टॉप ऑर्डर पर ही आपको फोकस करना है। अब अजमतुल्लाह उमरजाई की बात करें जो कि पिछले मुकाबले में फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आए थे, जो कि दोस्तों 22 रन की पारी खेले थे और बॉलिंग नहीं कराए थे, और उससे पहले बॉलिंग कराए थे लेकिन फ्लॉप हो गए थे। रिसेंट में भी ज्यादातर मुकाबले में इनको बॉलिंग से विकेट नहीं मिली है, बैटिंग से ही अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। तो अगर अजमतुल्लाह उमरजाई बैटिंग भी करते हैं बॉलिंग भी, तो दोस्तों बेस्ट ऑप्शन रहते कैप्टन के लिए, लेकिन बॉलिंग फिलहाल करा नहीं रहे हैं, तो आप लोग इनको अपनी टीम में रखिएगा, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन नहीं रहेंगे।
अब इसके बाद नीचे से नजबुल्ला जादरान की बात करें, जो कि बैटिंग पिछले मुकाबले में इनको नहीं मिला था, रिसेंट में फ्लॉप हुए हैं, तो इन पर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। और अगर आप लोग 4-5 ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो एक ग्रैंड लीग की टीम में नजीबुल्ला जादरान को जरूर रखिएगा, अगर अफगानिस्तान की टीम टॉस जीतती है तब। नीचे से मोहम्मद नबी अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में 2 विकेट लिए और उससे पहले 14 रन विकेटलेस रहे थे। रिसेंट में ज़्यादातर मुकाबले में इनको विकेट मिली है, तो ऑलराउंडर सेक्शन से मोहम्मद नबी को आपको लेकर चलना है, बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। गुलाबुद्दीन नईब की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है, पिछले दोनों मुकाबले में फ्लॉप हुए हैं, बॉलिंग भी करा नहीं रहे हैं, तो ये भी दोस्तों सेफ ऑप्शन नहीं रहेंगे, तो इनको भी केवल आपको ग्रैंड लीग में लेना है। अब बॉलर्स की बात करें तो राशिद खान बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में 6 रन बनाए थे और 4 विकेट लिए थे और उससे पहले इनको 2 विकेट मिली थी। तो ओवरऑल पिछले 2 मुकाबले में राशिद खान को 6 विकेट मिल चुकी है और कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए सेफ ऑप्शन इसलिए रहेंगे क्योंकि पपुआ न्यू गिनी की बैटिंग लाइनअप बहुत ही वीक है, तो राशिद खान को इस मुकाबले में मदद जरूर मिलेगा। और अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग कराती है तब राशिद खान को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना है, और अगर सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कराती है तब दोस्तों आप लोग इनको कर सकते हैं। करीम जन्नत की बात करें तो फ्लॉप हुए हैं दोस्तों पिछले मुकाबले में, ना बॉलिंग किए, बैटिंग से केवल 1 विकेट लिए थे, लेकिन उससे पहले इनको 2 विकेट मिला था। तो ऐसा नहीं है कि करीम जन्नत आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। तो दोस्तों अगर अफगानिस्तान की टीम टॉस हारती है तो एक टीम में आप लोग इनको ले सकते हैं। बाकी नूर अहमद को पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिली और पिछले 3 मुकाबले से इनको विकेट लेस रहे हैं, तो इन पर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। नवीन उल हक दोस्तों अच्छे फॉर्म में है, लेकिन पिछले मुकाबले में इनको विकेट नहीं मिली, लेकिन रिसेंट में लगातार इनको विकेट मिलते हुए आ रही है। तो पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिली, कोई बात नहीं, इस मुकाबले में फिर भी ये दोस्तों बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। अब फैजल फारूकी की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, पिछले 2 मुकाबले में दोस्तों 9 विकेट ले चुके हैं, तो इस मुकाबले के लिए दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए भी बेस्ट रहेंगे, क्योंकि पपुआ न्यू गिनी की बैटिंग लाइनअप उतनी स्ट्रांग नहीं है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों जो प्लेयर बेंच पर बैठे हुए हैं, जैसे दोस्तों मुजीबुर रहमान हो गए, ये इनका रिकॉर्ड देख सकते हैं, विकेट तो मिला था तो हो सके इस मुकाबले में वापसी कर जाए। तो ये इन सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है, अगर खेलते हैं तो ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पपुआ न्यू गिनी की तरफ से कौन कौन से प्लेयर्स इस मुकाबले में आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो ओपनिंग करते हुए टोनी उरा दिखेंगे यहाँ पर दोस्तों असद बाला के साथ, और टोनी उरा के साथ दोस्तों यहाँ पर आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों रुक जाइए थोड़ा सा, हाँ, यहाँ पर टोनी उरा के साथ दोस्तों आपको यहाँ पर ओपनिंग करते हुए दिखेंगे आसाद बाला जो कि कप्तान है। फिर लेग सियाका यहाँ पर आएंगे तीसरे नंबर पर, सेसी बाऊ जो कि अच्छे फॉर्म में है पांचवें नंबर पर हिरी हिरी, फिर चार्ल्स अमीनी और उसके बाद दोस्तों सातवें नंबर पर यहाँ पर डोरगिया जो कि दोस्तों right handed wicket keeper batsman है। फिर एन बनुआ जो कि दोस्तों अच्छे फॉर्म में है। फिर यहाँ पर चैड स्कोपर, जॉन करको, फिर यहाँ पर एलियन नियो जो कि पिछले मुकाबले में अच्छा बॉलिंग कराए थे। तो ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर पपुआ न्यू गिनी की प्लेइंग 11 और इनकी प्लेइंग 11 कंफर्म नहीं है, ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी आपको यहाँ पर पावर प्ले में जॉन करिको और यहाँ पर कबुआ बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में कबुआ और यहाँ पर दोस्तों चैड स्कोपर। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो अगर आप लोग देखिएगा तो पपुआ न्यू गिनी की तरफ से टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से इनका नाकाम है। टोनी उरा बहुत ही बुरे फॉर्म में है, पिछले 3 मुकाबले में दोस्तों ये फ्लॉप हुए हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं केवल एक मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर 2 मुकाबले में 61 और 51 रन की पारी खेले थे, नहीं तो रिसेंट में भी लगातार फ्लॉप हुए हैं। तो इनको दोस्तों अगर मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले में भी ज़्यादा से ज़्यादा 10 रन बना सकते हैं, 10 रन से ऊपर दोस्तों बनाते हुए नहीं दिखेंगे, तो इनके ऊपर आपको फोकस नहीं करना है। असाद बाला की बात करें, कप्तान है, अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में 1 विकेट मिला था और अच्छी बात यह है कि उससे पहले 21 रन 2 विकेट लिए थे। रिसेंट में भी दोस्तों 9 run 2 wicket, 51 run 2 wicket, 2 wicket, हर मुकाबले में दोस्तों इनको विकेट मिल रही है। तो टॉप ऑर्डर से दोस्तों आपको यहाँ पर असाद बाला पर फोकस करना है स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों की टीम में। अब लेगा सियाका की बात करें जो कि सेकेंड डाउन आएंगे बैटिंग करने, पिछले दोनों मुकाबले में ये भी फ्लॉप हुए हैं और रिसेंट में भी दोस्तों लगातार इनका परफॉर्मेंस कुछ खास रहा नहीं है, केवल एक मैच छोड़कर, तो इनके ऊपर भी आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। अब लो ऑर्डर की बात करें तो सेसा बउआ जो कि दोस्तों पिछले मुकाबले में 5 रन की पारी खेले, लेकिन उससे पहले 50 रन की पारी खेले हैं, तो इस मुकाबले में सेसा बउआ इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। तो दोस्तों टॉप के जो आपको 4 प्लेयर दिख रहे हैं इनमें से केवल 2 ही प्लेयर अच्छे फॉर्म में हैं, एक दोस्तों असाद बाला कप्तान और सेसा बउआ। तो इनमें से आपको दोनों को लेकर चलना है क्योंकि यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा 3 या 4 प्लेयर को ही लेना है। तो टॉप के आपको यहाँ पर 2 प्लेयर दिख जाएंगे। हिरी हिरी की बात करें तो ये भी दोस्तों आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं और इनको ज़्यादा मौका मिला नहीं है, तो इन पर भी आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। अब दोस्तों चार्ल्स अमीनी की बात करें तो पिछले मुकाबले में विकेट लेस रहे थे, उससे पहले भी विकेट लेस रहे थे और रिसेंट में इनको 91 रन 3 विकेट, 8 रन 2 विकेट मिली है, लेकिन बड़ी टीम के खिलाफ नहीं मिली है। तो दोस्तों ये भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे और ये दोस्तों केवल ग्रैंड लीग के लिए ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। और यहाँ पर डोरगिया की बात करें जो कि विकेट कीपर हैं, तो ये दोस्तों कुछ आप लोग के लिए डिफरेंशियल ऑप्शन हो सकते हैं, तो इन पर आपको फोकस करना है। पिछले मुकाबले में मात्र 12 रन बनाए थे, लेकिन उससे पहले 27 रन, तो यहाँ पर कल्पिन डोरगिया इस मुकाबले में डिफरेंशियल ऑप्शन रहेंगे।
अब दोस्तों बॉलर्स की बात करें तो ANU की बात करें नाव की, तो दोस्तों पिछले मुकाबले में 2 विकेट मिला और उसके बाद चाड स्कोपर दोस्तों यहाँ पर पिछले मुकाबले में 1 विकेट, जॉन करिको को यहाँ पर एक भी विकेट नहीं, और यहाँ पर एन बनुआ की बात करें तो 2 विकेट। तो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि 3 बॉलर्स यहाँ पर अच्छे फॉर्म में हैं, तो 3 में से दोस्तों यहाँ पर आप लोग 2 को ले सकते हैं, नहीं तो 1 को तो लेना ही है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग के लिए ए नाव बहुत ही बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि बैटिंग भी कर ले रहे हैं और रिसेंट के 3 मुकाबले में इनको शानदार परफॉर्मेंस मिली है, तो इनके ऊपर आपको फोकस करना है। जॉन करिको उतने ज़्यादा अच्छे फॉर्म में नहीं है, तो इन पर आपको फोकस नहीं करना है। बाकी यहाँ पर ये दोस्तों बात करें नॉर्मैन की, तो नॉर्मैन आप लोग के लिए इस मुकाबले के लिए मेगा ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और स्मॉल लीग में भी एज अ डिफरेंशियल पिक के तौर पर ले सकते हैं। तो यह होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर जो प्लेयर बेंच पर बैठे हुए हैं उनका रिकॉर्ड तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब तो ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन, जो कि हमारे कप्तान रहेंगे वो दोस्तों रहेंगे राशिद खान और वाइस कप्तान दोस्तों यहाँ पर फैजल फारूकी। अगर दोस्तों Afganistan की टीम पहले बॉलिंग कराती है तब दोस्तों मैं यहाँ पर राशिद खान की जगह पर फारूकी को कैप्टन कर दूंगा और फिर दोस्तों वाइस कैप्टन मैं यहाँ पर नवीन उल हक को कर सकता हूँ, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है। तो आप लोग जो भी टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराएगी, जैसे Afganistan की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराएगी तो इनके फास्ट बॉलर को आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे से ए नाव को मैंने लिया है और यहाँ पर दोस्तों एन बनुआ को, जो कि दोस्तों अच्छे फॉर्म में तो है लेकिन फिर भी इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं।